नमस्कार आप देखने टेन पी नियूस में हूँ अंकुर पांडे इन दिनों शादियों का सीजन चल रहा है और शादियों में आपने कई लोग ऐसे देखेंगे जो बिना बुलाया आ जाते हैं बिहार में भी एक MBA का चात्र ऐसे ही एक शादी में चला गया और दूले के पास जाकर खाना खाने की परमीशन लेता है दूले ने इसे युवक को ऐसा जवाब दिया कि सबका दिल जीत लिया क्या है ये पूरा मामला देखिए इस रिपोर्ट में दिसंबर महिना मतलब शादीयों का सीजन और शादीयों के सीजन में हमें बड़े ही बेसबरी से इन्विटेशन का इंतजार रहता है आपने ऐसे कई लोग देखे होंगे जो बिना बुलाए भी खाने के लिए चले जाते हैं और कई लोग तो ऐसा करना इस्टंट बाजी मानते हैं ऐसा ही एक वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया पर काफी सुर्खिया बटोर रहा है मामला बिहार का है यहां एक MBA का छातर किसी की शादी में बिना बुलाए पहुँच गया पहुँच गया ये तो सही है लेकिन ये महाशाय स्टेज पर चड़कर दूले के बगल में बैठ जाता है और दूले से गपशप करता नजर आता है और फिर दूले से शादी में खाना खाने की परमीशन लेता है इस दोरान वे दूले से कहता है मैं अपने मन से यहां आया हूँ मुझे नहीं पता आपका नाम क्या है घर कहा है? मैं होस्टल में रहता हूँ, मुझे भूँक लगी थी, यहाँ खाने चला आया आपको कोई दिक्कत? ऐसे में दूला बेहत खुशो कर बोलता है, नहीं, कोई दिक्कत नहीं इतना ही नहीं दूला उस अंजान महवान से कहता है कि अपने दोस्तों के लिए भी खाना पैक करा कर ले जाना इसके बाद लड़के के चेहरे पर भी मुस्कान आ जाती है और वैदूले की शादी की शुब कामनाई देने लगता है आप भी जरा वीडियो देखिए इस पूरी घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर खुब वाइरल हो रहा है दोले के इस विवहार ने सोशल मीडिया यूजर्स का दिल जीत लिया है वीडियो को देखर लोग बिहार के इस दोले की जमकर तारीफ कर रहे हैं और कह रहे हैं कि ये होती है इंसानिया कई बार लोग ऐसे बिन बुलाई लोगों को भगा देते हैं या ऐसा करने पर सजा देते हैं जैसे उन्होंने खाना खाकर कोई क्राइम कर दिया हूँ लेकिन इस दूले ने अपने कुशल व्योहार और संसकार से ये सिद्ध कर दिया कि दुनिया में अभी भी मानवता के रच्छक बचे हुए हैं विरो रिपोर्ट टी एन पी नियूज